कुछ टीवी चैनल और एक समाचार पत्र ने तथ्यहीन, झूठा और मनगढ़ंत कहानी बनाई।
2024 का चुनाव आ चुका है और godi media के गोदी एंकरों ने सुपारी ले रखी है कि जितने भी महागठबंधन के नेता हैं या महागठबंधन की जो पार्टी है उसके खिलाफ जो है मोर्चा खोल देना है और मोर्चा खोल करके उनको बदनाम कर देना है। विगत एक हफ्तों से यह चर्चा चल रहा था कि जदयू के अध्यक्ष lalan singh पार्टी से इस्तीफा देने वाले हैं और इस्तीफा दे करके जो है tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाने वाले हैं। और ये खबर जो है एकदम आग के तरह फैलती है कि अब जो है नीतीश की पार्टी टूटने वाली है, क्योंकि lalan singh ने nitish kumar को धोखा दे दिया है। अब बिना कोई तथ्यों को जांचे हुए, बिना कोई खबर को जांचे हुए godi media के पत्रकार और godi media के जो एंकर हैं ऐसे खबर चलाने लगते हैं कि सारे के सारे सोशल मीडिया पर कहेंगे कि एकदम बाढ़ आ जाता है कि 11 विधायक जो हैं lalan singh के संपर्क में आ चुके हैं और वो कभी भी nitish kumar को धोखा देंगे और आरजेडी में चले जाएंगे और जो है nitish kumar गद्दी से उतर जाएंगे और गद्दी से उतरने के बाद जो है nitish kumar को सीएम की कुर्सी सौंप देंगे। अब यह खबर जो है पूरा सोशल मीडिया पर जब फैलता है उसके बाद में lalan singh आगे आते हैं और सफाई भी देते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ होना नहीं था क्योंकि गोदी एंकर ने सुपारी ले रखी थी कि lalan singh और nitish kumar को बदनाम तो करना ही है, चाहे इस रास्ते चाहे उस रास्ते। लेकिन lalan singh ने एक मोर्चा खोल दिया है और कानूनी तौर पर उनको एक नोटिस भेज दिया है कि अब तुम जांच में सहयोग करो और बताओ कि तुमने तथ्य कहाँ से लाया और हमने कितने विधायकों से मीटिंग की थी और हमारा बात कब हुआ था tejashwi yadav से कि हम tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाने के लिए पूरा मीटिंग कर रहे थे। अब यह देख करके जो है लग रहा है कि 15 दिन का उन्होंने समय दिया है और 3-4 चैनलों पर जो है उन्होंने कहेंगे कि 3-4 चैनलों पर जो है मानहानि का मुकदमा दायर करने के लिए कह दिए हैं कि अगर 15 दिन में संतोषजनक जवाब नहीं देते हैं तो 15 दिन के बाद जो है इनके ऊपर मानहानि का केस करेंगे। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि गोदी एंकर जो है, गोदी एंकर हमेशा ये सवाल जो है पूछते रहते हैं, चलाते लग रहते हैं महागठबंधन के खिलाफ और महागठबंधन के जो नेता हैं उनकी छवि को धूमिल करने का काम करने लगते।
और मेरी छवि को धूमिल करने तथा जनता दल यू में विवाद प्रचारित करने के एकमात्र उद्देश्य से यह खबर दिखाया कि मैं श्री nitish kumar ji के बदले श्री tejashwi yadav ji को मुख्यमंत्री बनाने के लिए 10-12 विधायकों की बैठक की, जो पूर्णतः मनगढ़ंत थी। जिस पार्टी को स्थापना काल से मैंने सींचा और बढ़ाया, उसका खलनायक मुझे बनाने का प्रयास मीडिया ने किया। मेरी छवि को धूमिल करने के उद्देश्य से मनगढ़ंत और तथ्यहीन खबरों को दिखाने के लिए हिंदी न्यूज चैनल aajtaak, Republic Bharat और दैनिक जागरण समाचार पत्र को मेरे वकील के माध्यम से कानूनी नोटिस भेजा गया। यदि न्यूज चैनल समाचार पत्र के पास तथ्यहीन, असत्य और मनगढ़ंत समाचार का कोई आधार और प्रमाण है तो उसे प्रदर्शित करे, अन्यथा प्रमुखता से झूठ और तथ्यहीन समाचार फैलाने के लिए क्षमा मांगे। ऐसा नहीं करने पर 15 दिनों के बाद मैं मानहानि का मुकदमा न्यायालय में दाखिल करूंगा।
हैं, लेकिन आखिर इनके ऊपर कोई कार्रवाई क्यों नहीं करता है? कार्रवाई की जब बातें आती है तो एक ही दो नेता ऐसे हैं जो कार्रवाई करते हैं। जैसे lalan singh बोल रहे हैं, वैसे ही बाकी नेताओं को जब ये गोदी एंकर और Godi Media के जो पत्रकार हैं अगर उनको कह रहे हैं तो उनको भी कार्रवाई करना चाहिए और कार्रवाई करके इनको बताना चाहिए कि इनकी औकात क्या है और ये जिनका प्रोपेगेंडा लेकर के चला रहे हैं उस प्रोपेगेंडा के पीछे क्या है, क्या इनको मिलता है और क्या इनको नहीं मिलता है। नहीं तो वो दिन दूर नहीं है कि ये टीवी पर बैठ करके कुछ भी अनाप शनाप बकते रहेंगे और लोगों को जो है ऐसे ही अपने जालों में फंसाते रहेंगे और महागठबंधन के नेता तो यूं कहें तो करेंगे कुछ नहीं और बदनाम हो जाएंगे ऐसे कि सारे के सारे घोटाले उन्होंने ही कर दिया है, सारे की सारी पार्टी की साजिश जो है उन्हीं में चल रही है। lalan singh के इस बयान को लेकर के, इस कार्रवाई को लेकर के आप क्या क्या कहना है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आपकी जो भी प्रतिक्रिया होगी उसको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने।